नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। समाजवादी पार्टी के संस्थापक संरक्षक रहे मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद उनके संसदीय क्षेत्र मैनपुरी में उपचुनाव हो रहा है। उनकी बड़ी बहू डिंपल यादव ने कल नामांकन कर दिया। इस दौरान पति Akhilesh Yadav के साथ साथ पूरा यादव कुनबा नजर आया। यदि कोई नहीं था तो वो छोटे चाचा shivpal yadav. इस दौरान डिंपल यादव ने जो हलफनामा 19 पेज का दिया है उसमें उनके पास जो संपत्ति है उसका ब्यौरा है। जान के आपको ताज्जुब होगा कि डिंपल यादव के पास कार नहीं है, यानी कि वो बेकार हैं, हथियार भी नहीं है। उनसठ लाख से अधिक के हीरे मोती और सोने के गहने हैं, वहीं 31 लाख से ज़्यादा उन पे कर्ज भी है। इसके अलावा पति Akhilesh के पास जो संपत्ति है जिसमें लखनऊ और सैफई का मकान शामिल है, उसमें वो आधे की हकदार हैं और साथ में बैंक से ऋण भी ले रखा है, संपत्ति से किराया भी वसूलती है। पिछले साल डिंपल को 78 लाख से ज़्यादा की कमाई हुई थी। डिंपल के पास एक लाख तेईस हज़ार रुपये की नकदी और उनके पति के Akhilesh के पास तीन लाख छप्पन हज़ार रुपये की नकदी दिखाई गई है। डिंपल के पास सत्ताईस सौ चौहत्तर ग्राम सोने का आभूषण है, 203 ग्राम मोती है, 127 कैरेट हीरे भी हैं, जिसकी कीमत उनसठ लाख छिहत्तर हज़ार छः सौ सत्तासी रुपये के हैं। इस तरीके से, अ, उनके पास जो भी संपत्ति है उसमें कंप्यूटर भी शामिल है और उनकी कुल चार करोड़ बासठ लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ चार रुपये की संपत्ति दिखाई गई है। उन्होंने बिरला सन लाइफ और जनरल इंश्योरेंस से बीमा करवा रखा है। एक्सिस बैंक लखनऊ से उनका किराए का एग्रीमेंट है पाँच लाख सत्रह हज़ार का। डिंपल के आठ बैंकों में खाता है, जिसमें bank of Baroda Etawah, H D F C bank Etawah और उसमें एफ डी आर भी शामिल है। पंजाब एंड सिंध बैंक इटावा में भी उनके खाते हैं, दिल्ली एस बी आई में उनका खाता है, एक्सिस बैंक लखनऊ में उनका खाता है, सिटी बैंक लखनऊ में खाता है, आई सी आई सी आई लखनऊ के खा में खाता है उनका। और इस तरीके से उनके आठ बैंकों में खाते हैं, उसमें कितने कितने रुपए हैं उसका भी ब्यौरा दिया गया है। डिंपल ने लखनऊ विश्वविद्यालय से बीकॉम की डिग्री ली है। उन्होंने एक्सिस बैंक से, अ, ऋण भी ले रखा है। उनके पास मुचहरा गांव में पचास लाख चालीस हज़ार के आसपास की कृषि भूमि है। लखनऊ सैफई में उनके पास प्लाट व मकान है, जिनमें Akhilesh भी हिस्सेदार हैं। मूल रूप से उत्तराखंड की रहने वाली डिंपल के पिता आर एस रावत सेना में कर्नल रहे हैं। डिंपल की मां का नाम चंपता रावत है। डिंपल का जन्म 15 जनवरी 1978 को महाराष्ट्र के पुणे में हुआ था। 1999 में Akhilesh Yadav के साथ उनकी शादी हुई। दो बेटियां अदिति और टीना के साथ ही एक बेटे अर्जुन यादव की वो मां हैं।
के राजनीतिक करियर की बात करें तो 2009 के उपचुनाव में वो फिरोजाबाद से चुनाव लड़ी थी, लेकिन राज बब्बर के हाथों हार गई थी। 2012 में कन्नौज से फिर सांसद बनी थी। 2019 में कन्नौज सीट से वो पराजित हो गई थी। 2014 में कन्नौज से जीती थी, यानी कि दो बार अभी तक वो जीती हैं और दो बार हारी हैं। इसमें उपचुनाव भी शामिल है। डिंपल यादव ने अपने साथ साथ अपने पति Akhilesh Yadav की भी पाँच वर्षों के आय व्यय का ब्यौरा दिया है। इसमें खास बात यह है कि 2021-22 में सबसे ज़्यादा उनकी अठहत्तर लाख छाछठ हज़ार चार सौ बहत्तर रुपये की आमदनी हुई है। ठीक इसी तरीके से Akhilesh Yadav की भी 21-22 में ही सबसे ज़्यादा आमदनी हुई है, वो है एक करोड़ सत्रह लाख दो हज़ार सात सौ पच्चीस। ये है डिंपल यादव के आय व्यय का ब्यौरा। रहिए ना बेखबर, देखते रहते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।